नमस्कार दोस्तों, चीन के द्वारा गरीब देशों को अपने अधीन करने या फिर खरीदने या फिर उन पर राज करने के लिए चलाई जाने वाली पॉलिसीज़। समझ आया आपको? चीन के द्वारा गरीब देशों को अपने अधीन करने, कर्ज के जाल में फंसाने, उन पर राज करने के लिए जो पॉलिसीज़ चलाई जा रही हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। पहली पॉलिसी है डेप्थ ट्रैप पॉलिसी। आप सभी ने सुना होगा डेप्थ ट्रैप पॉलिसी खूब वायरल हुई है। उसी के अधीन उसने जो श्रीलंका है उसके हम्बनटोटा बंदरगाह को सौ वर्ष के लिए अपने अधीन कर लिया है, लीज पर ले लिया है, ठीक है। तो जो डेप्थ ट्रैप पॉलिसी है, ऋण के जाल में फंसाकर अपने अधीन करना, इसे हिंदी में कहा जाता है इस पॉलिसी को। इसमें होता क्या है, ये या तो किसी देश को जो गरीब है उसी को पैसे की जरूरत होगी और वही इसके अंडर आ सकता है, और कोई देश जो पावरफुल है वो इसके अधीन नहीं आ सकता। फ्रेंड्स, आप यकीन नहीं करेंगे कि अभी तक बहुत सारे देश जो ताइवान को एक अलग देश का दर्जा दे देते देते थे, क्यों आपको पता होगा वन चाइना पॉलिसी है, वो चाइना फॉलो करता है कि ताइवान चाइना का ही एक हिस्सा है, अलग देश नहीं है। बहुत सारे देशों ने हाल ही में, जैसे होंडुरास हो गया और बहुत सारे देश हो गए जिन्होंने ताइवान को चीन के ही अधीन मानना स्वीकार कर दिया है, जो कि अभी तक उसे अलग मानते थे, ठीक है। तो किसके कारण? सिर्फ सिर्फ डेप्थ ट्रैप पॉलिसी के कारण। दूसरी पॉलिसी कौन सी है? दूसरी पॉलिसी है cheque book diplomacy policy. Cheque book diplomacy policy, इसमें क्या करता है? इसमें इन्वेस्टमेंट के माध्यम से दूसरे देशों को अपने अधीन करता है कि भाई देखो, अब क्योंकि लोग जान चुके हैं डेप्थ ट्रैप पॉलिसी को, तो अब उनसे कहता है देशों से कि भाई देखो, अब हम तुम्हें ऋण के जाल में नहीं फंसाएँगे, बल्कि अब हम तुम्हारे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे। इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे? उन्हें इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा देगा। देखो, बस शब्दों का खेल है, बात सब वहीं जाकर टिकती है। उनसे कहता है कि देखो, हम तुम्हारे यहाँ पर डेवलपमेंट करेंगे, चुका दो तो चुका देना, नहीं चुकाओ तो कोई बात नहीं, ये कह देता है। और इसकी एक और चाल है कि पहले जब किसी देश को कर्जा देता है तो कम ऋण पर देता है, लेकिन जब ले, लेने की बारी आती है तो बढ़ा चढ़ा करके दर बता देता है और उससे पैसा वसूल करता है, और जब वो नहीं दे पाते तो फिर उन्हें अधीन कर लेता है, ठीक है। तो पहली कौन सी पॉलिसी है इसकी दूसरे देशों को अधीन करने की? डेप्थ ट्रैप पॉलिसी, ठीक है। उसमें या तो जमीन जमीन लेकर या फिर पैसे देकर, ठीक है, पैसा देता है, जब पैसे नहीं चुका पाते तो उनकी जमीन को अपने अधीन कर लेता है, पहली पॉलिसी। दूसरी पॉलिसी है चेक बुक डिप्लोमेसी। इसमें क्या करता है? इन्वेस्टमेंट के माध्यम से दूसरे देशों को अधीन करता है। पैसे नहीं चुका पाएँगे, ऑब्वियसली वो उसके अधीन हो जाएँगे। तीसरी पॉलिसी कौन सी है? तीसरी पॉलिसी टूरिज्म पॉलिसी है।
इसमें क्या करता है कि देखो, देशों से कहता है कि तुम हमारे साथ संबंध बनाओ, हमारे जो टूरिस्ट हैं, हमारे देश के लोग हैं, क्योंकि आप सभी जानते होंगे, इतना नहीं जानते हो तो मैं बता देती हूँ कि पूरे विश्व में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा चाइनीज़ हैं, वो टूरिज्म टूरिज्म करने जाते हैं। ठीक है? तो ये क्या है कि बहुत बड़ा इससे देशों को लाभ होता है। इस वजह से ये क्या कहता है कि देखो हमारे देश के लोग अगर तुम हमसे रिश्ते बना लोगे तो हम अपनी टूरिज्म पॉलिसी में आपका नाम, आपके देश का नाम डाल देंगे। और जब हमारे देश के जो लोग हैं वो जाएँगे चाइनीज़ घूमने तो आपके देश में ज़रूर जाएँगे। और जब आपके देश में जाएँगे तो आपके देश में पैसा आएगा, आपका देश ग्रो करेगा। आप सभी जानते हैं ये भी कि पैसे जब इन्वेस्टमेंट आता है, टूरिज्म आते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा पैसा आता है। जैसे भारत में भी बहुत सारी विश्व धरोहर हैं, क्यों इनका संरक्षण किया जा रहा है? क्योंकि ये बहुत टूरिस्ट की, टूरिज्म की बहुत बड़ी बहुत बड़ा स्रोत होता है पैसे का, है ना? इस वजह से तो तीन पॉलिसी हैं। I hope आप सभी को समझ आ गया होगा। डेप्ट टैप डिप्लोमेसी और दूसरी है चेक बुक डिप्लोमेसी पॉलिसी और तीसरी है टूरिज्म पॉलिसी, ठीक है? अभी हाल ही में क्या हुआ है कि ताइवान को अभी तक चौदह देश अलग राज्य का दर्जा देते थे, अब सिर्फ़ तेरह देश रह गए हैं। होंडा रूस ने होंडा रूस ने दो दो मिलियन डॉलर के लालच में आकर के ताइवान से रिश्ते तोड़ लिए हैं और चीन का, चीन को मान्यता देने वाले देशों की संख्या एक बढ़ गई है। यानी होंडा रूस ने ताइवान से कहा था कि आप हमें दो मिलियन डॉलर का पैसा दे दो, रुपए दे दो, हम क्या करेंगे दो बिलियन डॉलर हाँ आ, पैसा दे दो, हम अपने देश में डैम बनाएँगे। इसने कहा भाई तुम कुछ ज़्यादा ही मांग रहे हो, कुछ कम कर लो। इसने कहा भाई हम कम नहीं कर रहे, देना है तो दे दो, नहीं हम चाइना के पास चले जाएँगे। चाइना ने ऑफ़र दे दिया, उसके साथ चला गया और देखो सारा खेल है वो पैसे का ही हो रहा है, तो सब कुछ चाइना अपने चाल से खेल रहा है। न्यूज़ कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जय हिंद, जय भारत।